तो नमस्कार सभी व्यूवर्स को, मैं Dr Pawan Oberoi आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube channel study with Dr Pawan Oberoi पर। तो इस वीडियो में मैं व्यूवर्स आपसे डिस्कस करूंगा CCS University Meerut का जिन स्टूडेंट्स के पास सोशलॉजी है तो Society In India के बुकलेट सीरीज एस मेरे को अवेलेबल हुई है। तो इसमें आपका पेपर कोड है G three eighty seven, new course का है ये। तो 2022 का भी आप पेपर देख सकते हैं और 2021 का भी देख सकते हैं। मेरा चैनल सब्सक्राइब करके study with Dr Pawan Oberoi। तो sociology M A second year sold paper के नाम से प्लेलिस्ट देखिएगा, वहाँ पर आपको बहुत सारे क्वेश्चन पेपर इस प्लेलिस्ट में मिलेंगे, 2021 के भी, 2022 के भी और 2023 के भी। तो ये क्वेश्चन पेपर मैं पूरा आपसे डिस्कस करूंगा हिंदी इंग्लिश दोनों में। तो चैनल सब्सक्राइब करके प्लेलिस्ट जरूर देख लीजिएगा, sociology M A second year unsold sold paper के नाम से। आप 2021, 2022 और 2023 की साथ-साथ पेपर की तीनों प्लेलिस्ट जो है, तीनों क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ आप दो सौ दस रुपये में आप ले सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर 6396242878 है, जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। सिर्फ मैसेज करिएगा, कॉल मत कीजिएगा क्योंकि समय नहीं मिल पाता है रिसीव करने का। जब आप पेमेंट सेंड कर देंगे तो जैसे ही मुझे 2 घंटे के बाद, 4 घंटे के बाद, 5 घंटे के बाद समय मिलता है तो मैं आपको अपने आप उसकी पीडीएफ सेंड कर दूंगा। तो आपको अपने पेपर के नाम लिख करके उसमें भेजने पड़ेंगे, ठीक है। चलिए, तो आ, क्या-क्या क्वेश्चंस आए थे, तो यही पेपर आपका माँ शाकुंभरी यूनिवर्सिटी सहारनपुर के स्टूडेंट्स के लिए भी हेल्पफुल रहेगा और उसके भी कुछ क्वेश्चन पेपर्स मेरे को अवेलेबल हुए हैं और भी स्टूडेंट्स भेज रहे हैं मेरे को, जैसे अवेलेबल होते हैं तो मैं आपसे शेयर करूंगा। तो वीडियो सिर्फ रिवीजन पर्पस से बता रहा हूं, तो क्वेश्चन और आंसर ही शेयर करूंगा, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं करूंगा क्योंकि सौ क्वेश्चंस की वीडियो में बहुत टाइम लगता है। तो नंबर फर्स्ट है कि मुसलमानों में अस्थायी विवाह का नाम है, तो वह है मुताहा। ईसाई विवाह के लिए किस चर्च को अधिक महत्वपूर्ण माना जाता है? तो वो होता है आपका ऑप्शन बी, कैथोलिक चर्च। 3, सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो वो हैं इलियट एवं मेरिल। क्वेश्चन 4, मुस्लिम विवाह के प्रकार हैं 3। किस वैज्ञानिक ने जनजातियों की समस्याओं के समाधान के लिए विशिष्ट विश्वविद्यालय की स्थापना का सुझाव दिया? एल्विन ने। भ्रष्टाचार निवारण कानून कब पारित हुआ? सन उन्नीस सौ सैंतालीस में।
जाति के व्यावसायिक सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो वह है ऑप्शन बी नेसफील्ड। ठीक है, नेसफील्ड। भ्रष्टाचार का कारण है, तो देखिए कानून की अनभिज्ञता भी हो सकती है, अपर्याप्त वेतन भी हो सकता है और अत्यधिक प्रतिस्पर्धा भी हो सकती है। तो डी इसका राइट ऑप्शन है, उपयुक्त सभी। श्वेत वसन अपराध की अवधारणा का सर्वप्रथम उल्लेख किसने किया था? सदरलैंड ने। वरिष्ठ नागरिकों को भारतीय रेलवे ने सभी रेलगाड़ियों के सभी श्रेणियों के किराए में कितने प्रतिशत छूट दी है? तो सही आंसर है ऑप्शन बी तीस परसेंट की। दादा पोती किस प्रकार के संबंधी हैं? तो वो हैं आपके तृतीयक। मनुस्मृति के अनुसार हिंदू विवाह के कितने स्वरूप हैं? आठ। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नीलगिरी की टोडा जनजाति से संबंधित है? तो वह है ऑप्शन सी भात्रक बहुपतित्व। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, जाति शब्द की उत्पत्ति का पता निम्न में से किसने लगाया? तो ऑप्शन बी ग्रेसिया डी ओल्टडा। ठीक है, ओल्टा, ग्रेसिया डी ओल्टा। ईसाई विवाह से संबंधित भारतीय विवाह विच्छेद अधिनियम पारित हुआ तो अठारह सौ उनहत्तर में हुआ, 1869 में। मुस्लिम विवाह विच्छेद अधिनियम किस सन में पारित हुआ? तो ये उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ। तो हिंदू विवाह हुआ विवाह विवाह, विवाह विच्छेद अठारह सौ उनहत्तर में और मुस्लिम विवाह विच्छेद हुआ उन्नीस सौ उनतालीस में। निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो इसमें ऑप्शन सी देखते हैं कि परिस्थिति या तो अर्जित या प्रदत्त होती है, तो ये ऑप्शन आपका सही है। परिवार के विघटन के कारण कौन से कारण उत्तरदायी हैं? तो नगरीकरण भी हो सकता है, औद्योगिकरण भी हो सकता है और पश्चिमीकरण भी हो सकता है। तो डी इसका राइट ऑप्शन है, उपरोक्त सभी। मर्डॉक ने कितने आदिम समाजों का अध्ययन किया था? 250। जनजातियां सामान्यतः किस स्थान पर निवास करती हैं? तो वो जंगलों एवं पहाड़ों पर करती हैं, ऑप्शन बी।
हिंदू लॉ एंड कस्टम पुस्तक के लेखक कौन है? तो वो है जे डी मैन। तो व्यूवर्स, केवल रिवीजन पर्पज से ही वीडियो बना रहा हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी, डेढ़ दो घंटे की। तो सिर्फ क्वेश्चन और आंसर आप देखिएगा तो आपका भी रिवीजन हो जाएगा, है ना। तो 2021, 22 और 23 का ध्यान रखिएगा। जीजा एवं साली किस प्रकार के संबंधी हैं? परिहास। जजमानी प्रथा या व्यवस्था का अध्ययन वाइजर ने उत्तर प्रदेश के किस गांव में किया था? करीमपुर। निम्नलिखित में से किसने अनुलोम विवाह को जाति की उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी ठहराया है? रिजले ने। पूर्ण निर्धनता एवं सापेक्ष निर्धनता का उल्लेख किसने किया है? तो वो किया शेपर्ड एवं वॉस ने। विभिन्न अवसर का सिद्धांत किसका है? तो वो है क्लोवार्ड एवं ओहलिन ने। नातेदारी की श्रेणियों का अध्ययन किसने किया? तो वो किया है मर्डॉक ने। किनशिप ऑर्गेनाइजेशन इन इंडिया नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो वह M S Gore. Primitive society नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो वो है Lobby. History of human marriage नामक पुस्तक के लेखक निम्नलिखित में से कौन है? तो वो है वेस्टरमार्क। ठीक है, वेस्टरमार्क। कम से कम आपको 20-25 क्वेश्चन राइटर के ही मिलेंगे। कास्ट इन इंडिया नामक के आ, पुस्तक के लेखक कौन है? तो वह है हट्टन। ठीक है, तो वैसे कहें तो हट्टन ही है, ध्यान रखिएगा। जाति की उत्पत्ति का उल्लेख किस वेद के पुरुष सूक्त में किया गया है? ऋग्वेद। भारत में कुल जनसंख्या का कितने प्रतिशत भाग गांव में रहता है? तो वो है बहत्तर पॉइंट टू टू। ये यूनिवर्सिटी के ही आंसर है व्यूवर्स, ध्यान रखिएगा, मेरा आंसर कोई नहीं है। अगर किसी क्वेश्चन से आप सहमत ना हो तो अपना आंसर आप सही मानिएगा, है ना। तो ये यूनिवर्सिटी की आंसर की के अकॉर्डिंग ही है। तो भारतीय जजमानी प्रथा का <clears throat> अध्ययन करने वालों में निम्नांकित में से प्रमुख कौन है? लेविस। हिंदू धर्म में कितने प्रकार के यज्ञ हैं? पांच। निम्नलिखित में से कौन सी जनजातीय समुदायों की समुदाय की विशेषता नहीं है? तो वो है बहिर्विवाह। ठीक है, बहिर्विवाह। सामान्य क्षेत्र की विशेषता है तो वो है अनुसूचित जनजाति।
जाति एक बंद वर्ग है, यह कथन निम्नांकित में से किस विद्वान का है? वो है मजूमदार एवं मदान का। दी इंडियन मिडिल क्लास नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो वह है बी बी मिश्रा। ग्रामीण भारत में कौन सा वर्ग नहीं पाया जाता है? पूंजीपति। निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति नहीं है? तो वो है यादव। ठीक है। ईसाई धर्म का जन्म निम्नांकित में से किस स्थान पर हुआ? पेलेस्टाइन। ठीक है, ऑप्शन बी पेलेस्टाइन। ईसाई धर्म की मौलिक विशेषता है तो वो एकेश्वरवाद भी है और ईसा मसीह में विश्वास भी है और आत्मा के पवित्रता भी है। तो डी ऑप्शन इसका राइट है, उपयुक्त सभी। आश्रम व्यवस्था में आश्रम के कितने प्रकार हैं? चार। किस आश्रम में व्यक्ति समाज के कल्याण हेतु कार्य करता है? वानप्रस्थ आश्रम। हिंदू धर्म को प्रारंभ में किस नाम से जाना जाता था? आर्य धर्म के नाम से। हिंदू धर्म के प्राचीनतम ग्रंथ हैं तो वो हैं, देखिए ग्रंथ की बात पूछी गई है तो वो है आपके उपनिषद। जैसे वेद पूछ सकता है तो सबसे वेद तो आप सभी जानते ही हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, और सबसे पुराना जो वेद है वो ऋग्वेद है। ठीक है, अगर प्राचीनतम ग्रंथ पूछे तो वहाँ पर उपनिषद जो है वो दिया गया है आंसर यूनिवर्सिटी ने। देवताओं को प्रसन्न रखने के लिए किस यज्ञ का प्रयोजन है? तो वो है देव यज्ञ। भारत में किस धर्म को मानने वालों की संख्या जो है वो सर्वाधिक है? तो वो है हिंदू धर्म। इस्लाम धर्म के कितने संप्रदाय हैं? दो। मुसलमानों में पति पत्नी की पारस्परिक सहमति से होने वाले तलाक का नाम है तो वो है मुबारत। निवास के स्थान पर आधारित परिवार कितने प्रकार के हैं? छह। समरक परिवार व विवाह संबंधी परिवार किस समाजशास्त्री द्वारा बताए गए हैं?
परिवार के प्रकार हैं, किस समाजशास्त्री द्वारा बताए गए परिवार के हैं? तो वो हैं लिंटन। ठीक है, चलिए, गारो जनजाति में किस प्रकार का परिवार पाया जाता है? तो वह ऑप्शन बी मातृसत्तात्मक परिवार। जिस परिवार में वंश परंपरा पिता से पुत्रों की दिशा में चलती है उसे कहते हैं, तो उसे हम कहते हैं पितृवंशीय परिवार, ऑप्शन नंबर सी। सामाजिक संबंधों में होने वाले परिवर्तन को सामाजिक परिवर्तन मानने वाले समाजशास्त्री हैं तो वो हैं मैकाइवर एवं पेज। निम्न में से कौन सा परिवर्तन का एक प्रौद्योगिकीय कारक है? तो वो है, देखिए प्रौद्योगिकीय कारक पूछ रहे हैं आपसे, तो वो है आपका परमाणु शक्ति का प्रयोग, जब जापान ने किया था, जापान पर किया गया था अमेरिका द्वारा हिरोशिमा और नागासाकी पर। सामाजिक उद्विकास का सिद्धांत किससे जुड़ा हुआ है? स्पेंसर के द्वारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, किस समाजशास्त्री ने गरीबी को तुलनात्मक दृष्टि से राष्ट्रीय आय से वंचित रहने के रूप में परिभाषित किया है? तो वो है option C, doctor Yogesh Patel. सांस्कृतिक विलंबना का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो वो है आकबर्न। ठीक है, इकसठ, सांस्कृतिक पर्यावरण का मानव निर्मित भाग है, वो किसने कहा है? तो वो हर्कोविट्स ने कहा है। संस्कृति के इतिहास और इडास पक्ष का उल्लेख निम्नांकित में से किस विद्वान ने किया है? तो वो मजूमदार एवं मदान ने किया है। जाति एक बंद वर्ग है, यह परिभाषा किसने दी? ये भी मजूमदार एवं मदान ने दी। जब कोई वर्ग पूर्णतः वंशानुक्रम पर आधारित होता है तो उसे कहते हैं, उसे हम कहते हैं जाति, कास्ट। जनजातियों के संदर्भ में बहुपत्नी विवाह का प्रमुख कारण है तो वो होता है पुरुषों के अनुपात में कमी। सामाजिक परिवर्तन का प्रौद्योगिक निर्णयवाद किसने प्रतिपादित किया? तो वो वेबिलन ने किया, वेबिलन ने। ऑप्शन बी। निम्नलिखित में से कौन सा कारण जजमानी व्यवस्था के विघटन के लिए उत्तरदायी है? तो नगरीकरण, आधुनिक शिक्षा और मशीनीकरण, तो तीनों हो सकते हैं। तो डी इसका राइट ऑप्शन है, उपरोक्त सभी।
सामाजिक ढांचे या सामाजिक संरचना में होने वाले परिवर्तन को कहा जाता है, तो उसे सामाजिक परिवर्तन कहा जाता है। लोगों के जीने के ढंग को ही संस्कृति कौन मानते हैं? मजूम एवं मदान, है ना, ऑप्शन सी। निर्धनता के दुष्प्रभाव हैं तो वो भिक्षावृत्ति भी हो सकती है, दुर्व्यसनों की वृद्धि भी हो सकती है और अपराध भी हो सकते हैं। तो डी जो है वो इसका राइट ऑप्शन है, उपयुक्त सभी। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय वृद्धावस्था पेंशन योजना कब लागू की गई? तो वो 19 नवंबर 2007 में की गई, ठीक है। The social structure of values पुस्तक के लेखक कौन है? तो वो है डॉक्टर मुखर्जी। साधन मूल्य एवं साध्य मूल्य का वर्गीकरण किसने प्रस्तुत किया है? तो वो किया है डॉक्टर मुखर्जी ने, ऑप्शन सी करेक्ट है। रिश्वत एवं जालसाजी किस प्रकार का अपराध है? तो ये एक श्वेत वसन अपराध है ना, व्हाइट कॉलर क्राइम, श्वेत वसन अपराध। 2011 में भारत में साक्षरता दर कितनी थी? तो वो थी चौहत्तर point zero four percent. The family नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो वह है बर्गेस एवं लॉक। संपत्ति के कितने प्रकार हैं? तो है तीन। जब प्रत्येक व्यक्ति या व्यक्तियों का समूह कोई ऐसा विशेष कार्य करता है जो अंतिम उत्पादन में केवल सहायक मात्र होता है, तो ऐसे श्रम विभाजन को कहते हैं, तो हम कहते हैं सरल श्रम विभाजन। The division of labour in society के लेखक कौन हैं? तो वो हैं दुर्खिम, ऑप्शन नंबर ए। परंपरा, परंपरागत भारतीय समाज में विभिन्न जातियों में पाई जाने वाली सेवाओं की व्यवस्था को कहा जाता है जजमानी। देखिए आपने वर्ड जो सुना है ना जजमानी, तीन चार क्वेश्चन आ गए, तो उसका मीनिंग यही है कि परंपरागत भारतीय समाज में विभिन्न जातियों, विभिन्न जातियों में पाई जाने वाली सेवाओं की व्यवस्था को हम जजमानी कहते हैं। अपराध संगति व सीख का परिणाम है, तो यह कथन किसका है? सदरलैंड का। निम्नांकित में से किसे जाति प्रथा में होने वाले आधुनिक परिवर्तन का कारण नहीं माना जा सकता? तो वो है धर्म का स्थानीकरण, ऑप्शन नंबर ए, धर्म का स्थानीकरण। जातियों की उत्पत्ति को वर्ण संकरता के आधार पर स्पष्ट करने वाले धर्म ग्रंथ का नाम है मनुस्मृति।
सोशियोलॉजी ऑफ किनशिप नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो वो है लीला दुबे। प्राथमिक संबंधों की संख्या कितनी होती है? आठ। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। जो प्राथमिक संबंध होते हैं, प्राइमरी रिलेशनशिप, तो वो आठ होते हैं। भारत में नातेदारी व्यवस्था का अध्ययन किसने किया है? कर्वे ने। वाइजर ने जजमानी व्यवस्था का अध्ययन भारत के किस प्रदेश में किया था? उत्तर प्रदेश में। सामाजिक संबंधों में होने वाले परिवर्तन को सामाजिक परिवर्तन मानने वाले समाजशास्त्री हैं तो वो मैकाइवर एवं पेज हैं, ठीक है, मैकाइवर एवं पेज। जजमानी व्यवस्था का दोष छांटिए। तो देखिए तीनों ही हैं पॉइंट की शोषण को प्रोत्साहन दिया जाता है, दास प्रथा का प्रतीक है और रूढ़िवादिता को प्रोत्साहन दिया जाता था। तो डी इसका राइट ऑप्शन है, उपरोक्त सभी। व्याधिकी सिद्धांत किसका सिद्धांत है? मर्टन का। निम्नांकित में से कौन सा सामाजिक मूल्यों का लक्षण नहीं है? तो वो है परिवर्तनशीलता। संस्कृति को भौतिक और अभौतिक भागों में किसने बांटा है? अकबर ने। हिंदू किनशिप नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो वो हैं option A K M Kapadia. Bharat में वर्ग विभाजन का कौन सा एक आधार नहीं है? तो वो है विवाह संबंधी प्रतिबंध, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है विवाह संबंधी प्रतिबंध। निम्नलिखित में से कौन सी वृद्धों की समस्या नहीं है? मानसिक सुरक्षा। देखिए अकेले रहते हैं वृद्ध लोग, आर्थिक असुरक्षा भी हो सकती है और परिवार की उपेक्षा भी की जा सकती है, तो लेकिन जो मानसिक सुरक्षा है ना, वही इसका सही कारण है, वो वृद्ध लोगों की समस्या नहीं होती। जाति के उत्पत्ति के धार्मिक सिद्धांत को मानने वालों में प्रमुख हैं तो वो हैं होकार्ड, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। किस विद्वान ने वर्ग चेतना को वर्ग का अनिवार्य लक्षण बताया है? कार्ल मार्क्स ने। चलिए एक मैचिंग है कि सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से हमें सही बताना है, तो मैं आपको बता देता हूं इसमें ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। तो जो नागा है वो नागालैंड में पाई जाती है ना, नागा और नागा इससे आप मिला सकते हैं, नागा और नागालैंड। तो जो आपका बी है खासी, तो वो असम में होती है, ठीक है। उसके बाद है संथाल, तो जो संथाल है वो झारखंड से संबंधित है।
और जो आपका उरांव है वो बिहार से संबंधित है। ठीक है, तो इसमें अगर आप मैचिंग देखें तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो आपका करेक्ट है, three two four one. Indian village नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो वो है एस सी दुबे। और लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्रामीण नगरीय जोड़ का आधार है? तो नातेदारी भी है, विवाह भी है और तीर्थ स्थल भी है। तो डी राइट ऑप्शन है उपयुक्त सभी। ठीक है व्यूअर्स, तो ये मेरा वादा पूरा हुआ। आपको मैंने पूरे के पूरे सौ क्वेश्चन इस वीडियो में बता दिए हैं। और भी क्वेश्चन पेपर आप देख लीजिएगा। सहारनपुर यूनिवर्सिटी के भी मैं अपलोड कर रहा हूँ, तो क्योंकि अभी आज अक्टूबर चल रहा है मंथ, तेईस अक्टूबर है, इसके बाद जब आप जब भी फरवरी मार्च में या अप्रैल में वीडियो को देखें तो हो सकता है कि सहारनपुर यूनिवर्सिटी की बुकलेट है तो वो भी मैंने अपलोड कर दी हो। तो स्टूडेंट्स चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। पीडीएफ का प्रोसीजर मैंने आपको बता दिया तो वो भी आप ले सकते हैं। Thank you, best of luck.